नमस्कार साथियों साथियों हमारी आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है XLPE केबिल क्या होती है, इसकी पूरी जानकारी। साथियों XLPE केबिल आपने काफ़ी बार सुना है और कहा जाता है कि XLPE केबिल एक काफ़ी इंपॉर्टेंट केबिल मानी जाती है। तो साथियों XLPE केबिल के बारे में जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जो क्वेश्चन इंटरव्यूज में पूछे जा सकते हैं, आज हम उन्हीं पर चर्चा करने वाले हैं। तो साथियों सबसे पहले हमें जो पूछा जाएगा XLPE केबिल की जो हो साथियों फुल फॉर्म होती है वो पूछी जाएगी, और इसकी जो फुल फॉर्म होती है साथियों वो होती है cross linked poly ethylene cable. ठीक है साथियों, ये इसकी फुल फॉर्म होती है साथियों, जो कि हर स्टूडेंट को याद होनी बहुत ही आवश्यक है। साथियों दूसरा जो सवाल पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा कि जो XLPE केबिल होती है वो कितने तापमान पर ये काम कर सकती है, ठीक है, कितने तापमान पर ये काम कर सकती है। तो साथियों इसका जो जवाब है ना वो है साथियों 90 डिग्री सेंटीग्रेड पर, सॉरी 90 डिग्री सेल्सियस पर ये काम कर सकती है, 90 डिग्री सेल्सियस पर ये काम कर सकती है। और साथियों 90 डिग्री सेल्सियस पर ये अगर लगातार 60 साल भी काम करे ना तो भी इसकी उम्र जो है साथियों 60 साल मानी जाती है। ठीक है, 60 साल तक अगर इस केबिल को साथियों 90 डिग्री सेल्सियस पर काम में लिया जाए तो हमारी केबिल खराब नहीं होगी, रेगुलरली काम करेगी और बहुत ही अच्छी तरह से काम करेगी साथियों। तो इसकी एज कितनी होती है साथियों, 60 साल होती है। कितने तापमान पर, 90 डिग्री सेल्सियस पर। कितने पर, 90 डिग्री सेल्सियस पर। और अगर मैं इसी की अपेक्षा अगर हम माइनस की बात करूं कि माइनस में ये कितना तापमान झेल सकती है, तो साथियों माइनस में जो तापमान झेलेगी वो झेलेगी साथियों माइनस नब्बे डिग्री सेल्सियस, माइनस नब्बे डिग्री सेल्सियस पर ये झेल सकती है साथियों। तो साथियों यहाँ पर अगर मैं इसके उदाहरण की बात करूँ तो ये केबिल मेरे पास अभी एक उपलब्ध है, तो मैं आपको ये केबिल एक बार दिखा देता हूँ कि अगर आपको इसकी पहचान करनी हो तो ये किस प्रकार से कर सकते हैं। साथियों देखने में ये केबिल बिल्कुल पीवीसी के बात ही है, ठीक है, पॉलीविनाइल क्लोराइड केबिल के बात ही है, लेकिन साथियों ये पॉलीविनाइल क्लोराइड केबिल नहीं है, मैं आपको बता दूं। अब इसकी पहचान मैंने कैसे की साथियों, जो पॉलीविनाइल क्लोराइड केबिल होती है वो काफ़ी नरम होती है, बहुत ही ज़्यादा नरम होती है, लेकिन हमारे पास ये जो केबिल होती है XLPE केबिल होती है साथियों, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, तभी ये साथियों इतना टेम्परेचर झेल सकती है, ठीक है, अदरवाइज कोई केबिल इतना टेम्परेचर नहीं झेल सकती साथियों। अभी यहाँ पर ये जो केबिल है ये काफ़ी हार्ड होती है, आप इसी से इसकी जो पहचान है वो कर सकते हैं। अगर इससे भी ना हो तो एक वायर स्टेपर लीजिएगा, वायर स्टेपर से अगर आप इसको छीनेंगे साथियों, इसके इंसुलेशन को उतारेंगे तो ये इंसुलेशन साथियों उतरेगा नहीं, ठीक है, काफ़ी हार्ड, काफ़ी दम लगाना पड़ेगा तब जाकर के ये इंसुलेशन उतरेगा, ठीक है। और अगर मैं इसी की अपेक्षा साथियों बात करूं कि हमारी जो पीवीसी केबिल होती है, पीवीसी केबिल हमारी, ये पीवीसी केबिल हमारे पास उपलब्ध है अभी, और अगर इसके इंसुलेशन को मैं उतारूं तो साथियों बड़े आसानी से इसका इंसुलेशन उतर चुका है। लेकिन यहाँ पर इसके इंसुलेशन को उतारने में आपके जो पसीना आने वाला है बहुत ही ज़्यादा आने वाला है, और ये इंसुलेशन इस तरह से उतरेगा भी नहीं, बहुत ही ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा। तो साथियों भूमिगत केबलों की अगर बात करें तो भूमिगत केबलों में भी सबसे ज़्यादा XLPE केबिल का ही प्रयोग किया जाता है। कौन सी केबिल का प्रयोग किया जाता है भैया? XLPE केबिल का ही प्रयोग किया जाता है भूमिगत केबलों में। तो साथियों उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन जरूर से कर लीजिए। धन्यवाद साथियों, हमारे साथ लास्ट तक बने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।